हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम कक्षा तीन के विषय सामाजिक अध्ययन के आवधिक आंकलन टू को सॉल्व करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को SBSCRIBE कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। फर्स्ट है बहुविकल्पीय प्रश्न। प्रश्न है, किस मौसम में पंखा चलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी? ऑप्शन है गर्मी, बरसात, सर्दी। तो किस में ज़रूरत नहीं पड़ेगी? सर्दी में। तो यहाँ पर आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री, गै पर आप सही का निशान लगाएंगे। नेक्स्ट है, सर्दियों में लोग धूप में बैठकर बड़े मज़े से खाते हैं क्या? आम, शरबत, मूंगफली। तो सर्दियों में क्या खाते हैं? तो सर्दियों में खाते हैं मूंगफली। तो आप गै ऑप्शन पर मार्क करेंगे राइट का निशान। अब है क्वेश्चन नंबर टू, सही मिलान कीजिए। गौरी शंकर मंदिर जो है कहाँ पर है? चांदनी चौक में। तो चांदनी चौक शब्द के साथ मैच करेंगे। मस्जिद में की जाती है नमाज। होली जो है कैसा त्यौहार है? रंगों का। तो यहाँ पर इसके साथ मैच करेंगे। क्रिसमस डे क्यों मनाया जाता है? ईसा मसीह के जन्मदिन के रूप में। तो इसे यहाँ पर मैच करेंगे इसके साथ। बंगला साहिब जो है क्या है? एक गुरुद्वारा है। तो यहाँ पर गुरुद्वारा शब्द के साथ मैच कर देंगे। अब है क्वेश्चन नंबर थ्री, सही अथवा गलत का निशान लगाओ। जामा मस्जिद शाहजहां ने बनवाई थी, तो हाँ बिल्कुल सही है, यहाँ पर राइट मार्क करेंगे। गर्मी के मौसम में धूप में बैठना अच्छा लगता है, तो बिल्कुल गलत है। सर्दी के मौसम में धूप में बैठना अच्छा लगता है, ना कि गर्मी के मौसम में। तो यहाँ पर गलत का निशान लगाएंगे। सबसे ज़्यादा गर्मी मई और जून में रहती है, तो बिल्कुल सही है, राइट मार्क करेंगे। भगवान श्री कृष्ण का जन्म दिवस जन्माष्टमी के रूप में मनाया जाता है, तो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है, होली में दीप जलाकर रोशनी करते हैं, तो गलत है। होली में रंगों से खेलते हैं, ना कि दीप जलाकर। दीप जलाकर रोशनी करते हैं दीपावली पर, तो यहाँ पर गलत का निशान लगाएंगे। गुरुद्वारा शीशगंज दिल्ली का सबसे प्रसिद्ध गुरुद्वारा है, तो बिल्कुल सही बात है, यहाँ पर सही का निशान लगाएंगे। अब है क्वेश्चन नंबर फोर, रिक्त स्थान भरो। दिवाली का त्यौहार है किसका? दीपों का। दिवाली पर दीप जलाए जाते हैं, तो यहाँ पर लिखेंगे दीपों। नेक्स्ट है क्रिसमस डे का जन्मदिन है, किसका जन्मदिन है? ईसा मसीह का, तो यहाँ लिखेंगे ईसा मसीह। नेक्स्ट है दिल्ली की सबसे बड़ी मस्जिद कौन सी है? जामा मस्जिद। गर्मियों में चलने वाली हवा को क्या कहते हैं? लू कहते हैं, तो यहाँ पर लिखेंगे लू। नेक्स्ट है आम के मौसम में आते हैं, किसके मौसम में आते हैं? गर्मी के मौसम में, तो यहाँ लिखेंगे आम गर्मी के मौसम में आते हैं। अब है क्वेश्चन नंबर फाइव, क्वेश्चन है अपने मनपसंद फल का चित्र बनाकर उसमें रंग भरिए। जैसे कि मेरा मनपसंद फल है आम, तो आप भी ऐसे ही अपने मनपसंद फल का चित्र बनाएंगे और उसमें सुंदर से रंग भरेंगे। तो इसी के साथ आपकी ये असेसमेंट शीट कंप्लीट होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई असेसमेंट शीट के साथ। If you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.